हे गाइस welcome और welcome back to my cooking channel. उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे क्योंकि गर्मियाँ बहुत पड़ रही हैं, आप लोग अपना एक्स्ट्रा ध्यान रखिएगा। और आज मैं इसी गर्मी से बचने के लिए बहुत ही सिंपल और delicious recipe बनाने जा रही हूँ। तो आज हम बनाने जा रहे हैं lemon rice, जो कि गर्मियों में बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही सिंपल और अच्छा खाना है, जिसको हम लोग ईजिली खा सकते हैं। क्योंकि गर्मियों में क्या होता है ना, ज़्यादातर तेल मसाला खाने का मन नहीं करता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल लिया था, उसमें थोड़ी सी राई और चार से पाँच सूखी ड्राई मिर्च डाली है और हरी मिर्च भी, क्योंकि मुझे थोड़ा सा चटपटा भी पसंद है, इसलिए मैंने थोड़ी मिर्ची ज़्यादा डाली है। आप लोग मिर्ची अपने हिसाब से डाल सकते हैं। फिर यहाँ पे मैंने कड़ी पत्ता डाला है, जिससे इसका टेस्ट और ज़्यादा इन्हेंस होगा। Then अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ रोस्टेड chana dal और थोड़े से काजू डाल रही हूँ, पाँच से चार हैं। और उसके बाद हम लोग इसमें थोड़ी सी पीनट डालेंगे। आप लोग चाहें तो इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं और आप लोग चाहें ना तो रोस्टेड उड़द की दाल भी इसमें डाल सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आता है। ये जो नट्स वगैरह डाले हैं ना हमने, इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस होता है। और उसके बाद जब ये हमारी जो सारे मसाले हैं वो भुन गए तीन से चार मिनट, तो मैंने इसमें हल्दी और नींबू डाल दिया है। नींबू आप लोग चाहो तो एक पूरा भी डाल सकते हो और अगर ज़्यादा रस है तो आधा नींबू यूज़ करिएगा, क्योंकि ज़्यादा खट्टा हो जाएगा तो फिर जो सारा टेस्ट है ना वो सिर्फ खटाई का आएगा, तो इसलिए मैंने नींबू कम डाला है, आधा, और नमक डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और इसके बाद अब हम लोग ना इसमें rice ऐड कर देंगे। rice मैंने ताज़े ही बनाए, घर में जो रेगुलर rice बनते हैं आप लोग वो यूज़ कर सकते हो। साउथ में तो ये बहुत ही ज़्यादा चलता है, कर्ड rice हो गया, lemon rice हो गया, वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और आजकल तो अब हमारे साइड भी ये सब चीज़ें चलने लगी हैं और बहुत ज़्यादा ही टेस्टी लगता है। आप लोग इसको बच्चों को lunch बॉक्स में या फिर lunch में उनको दे सकते हो खाने के लिए, बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। बच्चों के लिए अगर बना रहे हैं तो आप लोग मिर्च का यूज़ बहुत कम करिएगा। और लास्ट में ना अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी के छींटे मार के इसको ढक के पाँच मिनट कुक करूँगी। और देखिए यहाँ पे अभी पाँच मिनट कुक हो गया है, मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। हमने पानी का छींटा इसलिए डाला है क्योंकि नींबू ना थोड़ा सा अपना कड़वाहट छोड़ देता है, तो नींबू डालने के तुरंत तुरंत पानी डाल के थोड़ी देर के लिए इसको ढक के पकाएंगे ना तो कड़वाहट नहीं आएगी। और यहाँ पे मैंने हरी धनिया पत्ती और थोड़ी सी मीठी नीम से इसको गार्निश कर दिया है। और देखिए हमारे lemon rice बन के तैयार हैं, देखने में ही इतने डिलीशियस लग रहे हैं। और आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि किस किस के फेवरेट है lemon rice या फिर fired rice. मतलब चावल की कोई भी रेसिपी हो ना बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है और ये डाइजेस्ट करने में भी बहुत ईजी होता है, इसलिए मुझे लगता है चावल हर किसी को पसंद है। तो आप लोग भी इंतज़ार ना करें और जल्दी जल्दी जाएँ, lemon rice बनाएं और मुझे बताएं कि कैसा बना है। और प्लीज़ गर्मियाँ बहुत है, अपना ध्यान रखें।